अपनी कमाई, शिक्षाप्रद कहानी। किसी शहर में एक अमीर आदमी रहता था। उसने समुद्री व्यापार से बहुत धन कमाया था, लेकिन अब वह बूढ़ा हो चुका था और चाहता था कि उसका बेटा उसका काम संभाल ले। लेकिन उसका बेटा आलसी था। मेहनत करने की न तो उसे आदत थी और न ही उसकी इच्छा। पिता के समझाने का उस पर कोई असर नहीं होता था। एक दिन सुबह-सुबह अमीर आदमी ने अपने बेटे को पास बुलाकर कहा, जाकर कुछ कमा लाओ, नहीं तो रात को खाना नहीं मिलेगा। लड़का सीधे अपनी माँ के पास गया और रोने लगा। माँ ने बेटे की आँखों में आँसू और मुख पर चिंता देखी तो वह बेचैन हो गई। उसने अपना संदूक खोला और एक अशर्फी निकालकर बेटे को दे दी। रात को पिता ने बेटे से पूछा, आज तुमने क्या कमाया? लड़के ने जेब से अशर्फी निकालकर पिता के सामने रख दी। पिता ने कहा, इसे कुएँ में फेंक दो। लड़के ने तुरंत उसे कुएँ में फेंक दिया। पिता सब कुछ समझ गया। दूसरे दिन उसने अपनी पत्नी को लड़के को अशर्फी देने से मना कर दिया। तीसरे दिन उसने फिर लड़के को बुलाया और कहा, जाओ, कुछ कमा लाओ, नहीं तो रात को खाना नहीं मिलेगा। लड़का फिर अपनी माँ के पास गया, लेकिन उसकी माँ ने उसे पैसे नहीं दिए। अब लड़का अपनी बहन के पास जाकर रोने लगा। बहन ने एक रुपया भाई को दे दिया। रात को पिता ने लड़के से पूछा, आज तुमने क्या कमाया? लड़के ने एक रुपया जेब से निकालकर पिता के सामने रख दिया। पिता ने कहा, इसे कुएँ में फेंक दो। लड़के ने जल्दी से उसे कुएँ में फेंक दिया। अनुभवी पिता सब कुछ समझ गया। अगले दिन उसने अपनी बेटी को बुलाकर लड़के को पैसे देने से मना कर दिया। इसके बाद उसने लड़के को बुलाकर कहा, जाकर कुछ कमा लाओ, नहीं तो रात को खाना नहीं मिलेगा। लड़का माँ और बहन के पास गया, परंतु उन्होंने उसे कुछ न दिया। लड़का सारा दिन उदास रहा। मजबूर होकर शाम के समय वह उठा और बाजार में जाकर मजदूरी खोजने लगा। उसे एक सेठ मिला। उसके पास एक बड़ा सा संदूक था। सेठ ने कहा, मेरा संदूक उठाकर मेरे घर तक ले चलो, मैं तुम्हें पांच रुपए दूंगा। अमीर आदमी के बेटे ने संदूक उठाया और उसे सेठ के घर पहुंचा आया। उसका सारा शरीर पसीने से भीग गया और पांव कांपने लगे। रात को पिता ने बेटे से पूछा, आज तुमने क्या कमाया? लड़के ने जेब से पांच रुपए निकालकर पिता के सामने रख दिए। पिता ने कहा, इन्हें कुएँ में फेंक दो। लड़के की आँखें आंसुओं से भीग गईं। वह चुपचाप पिता के आगे सिर झुकाकर खड़ा रहा। पिता ने फिर अपनी बात दोहराई, इन रुपयों को कुएँ में फेंक आओ। इस बार लड़के ने हिम्मत जुटाई और कहा, इन रुपयों को कमाने में मेरी गर्दन टूट गई और आप कहते हैं कि इन्हें कुएँ में फेंक आओ। अनुभवी पिता सब कुछ समझ गया कि ये पैसे मेहनत से कमाए हुए हैं। अगले दिन उसने अपना सारा कारोबार अपने बेटे को सौंप दिया। सीख, मेहनत की कमाई मूल्यवान होती है।